Hello friends, welcome to DC training Pratapgarh, Uttar Pradesh. दोस्तों, कोरोना नामक वैश्विक महामारी का कहर अब दोस्तों कम होता चला है। जन सामान्य में दोस्तों धीमे धीमे रौनक आ रही है। ऐसी स्थिति में शिक्षा क्षेत्र, खास तौर पे जो नौनिहाल हैं, जो छोटे बच्चे हैं, अभी भी वो घरों में दोस्तों कैद हैं। ऑनलाइन मोड से एजुकेशन के लिए विवश हैं, क्योंकि शिक्षा सही अर्थों में अपने लक्ष्य को तभी प्राप्त कर पाएगी जब शिक्षक और शिक्षार्थी का आपसी संवाद हो, फेस टू फेस इंटरेक्शन हो। उत्तर प्रदेश में माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ के कुशल नेतृत्व में दोस्तों सरकार इस बात का वेट कर रही थी, प्रतीक्षा कर रही थी कि केंद्र सरकार की ओर से नई गाइडलाइंस जारी हों, खासतौर पे स्कूल खुलने के संबंध में। केंद्र सरकार ने दोस्तों नई गाइडलाइंस जारी किया है। केंद्र सरकार की ओर से संकेत मिले हैं कि अब कक्षा छः से लेकर आठ तक के विद्यालयों को ओपन किया जाए। उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन जो भी परिषदीय प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालय हैं, बेसिक शिक्षा परिषद ने दोस्तों फ्रेमवर्क तैयार कर लिया है और अब इस बात के कयास लगाए जा रहे हैं कि उच्च प्राथमिक विद्यालय यानी कक्षा छः से आठ तक एक मार्च से और प्राथमिक विद्यालय यानी कक्षा एक से पाँच तक पंद्रह मार्च से दोस्तों खुलने की उम्मीद जताई जा रही है। आज माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी का ये पूरा का पूरा बेसिक शिक्षा परिषद का ये विश्वास है कि माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ की आज यानी शुक्रवार को इस पे मंजूरी मिलते ही बिल्कुल ये दोस्तों स्कूल खुलने की दिशा में एक मील का पत्थर होगा और हरी झंडी यानी ग्रीन सिग्नल मिल जाएगा और उसी के क्रम में पहले कक्षा छः से लेकर आठ तक के विद्यालय और उसके बाद पंद्रह मार्च से कक्षा एक से लेकर पाँच तक के विद्यालय खुल जाएंगे। चूँकि नया शैक्षिक सत्र अब दोस्तों आने वाला है। नया शैक्षिक सत्र एक अप्रैल 2021 से शुरू होगा। इससे पहले एक बच्चों का फीडबैक, उससे रिलेटेड जो बच्चों की तैयारी है वो कर ली जाए। तो बात करते हैं दोस्तों यही कि प्रदेश में कक्षा छः से आठ तक के उच्च प्राथमिक स्कूलों को एक मार्च और कक्षा एक से पाँच तक के प्राथमिक स्कूलों को पंद्रह मार्च से खोलने का प्रस्ताव है। बेसिक शिक्षा विभाग ने ये प्रस्ताव माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ के समक्ष पेश किया है।
विभाग के अधिकारियों का मानना है कि इस प्रस्ताव को शुक्रवार को मंजूरी मिल सकती है। केंद्र सरकार की ओर से उच्च प्राथमिक स्कूलों को खोलने की गाइडलाइन जारी होने के बाद माननीय मुख्यमंत्री ने स्थितियों का आकलन कर स्कूल खोलने के निर्देश पहले ही दे दिए थे। उल्लेखनीय है कि परिषदीय स्कूलों का शैक्षिक सत्र 2020-21 का संचालन 31 मार्च तक हो, होना है और 1 अप्रैल से यानी 1 अप्रैल 2021 से नया शैक्षिक सत्र संचालित किया जाएगा। तो दोस्तों, लंबे विराम के बाद, लंबे एक नए प्रयोग के बाद, क्योंकि बच्चे घरों में हैं, परिवार की देखरेख में हैं, अभिभावकों की देखरेख में हैं और उनका जो शिक्षण का प्रारूप है, शिक्षक उनसे जुड़ने के लिए तकनीकी के साधनों का प्रयोग कर रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद भी ना तो शिक्षक संतुष्ट हैं और ना ही घर में अभिभावक संतुष्ट हैं, क्योंकि शिक्षा का जो प्रारूप है, जो युगों युगों से चला आ रहा है, शिक्षक और शिक्षार्थी के बीच जो संवाद है, जो फेस टू फेस इंटरेक्शन है, जो गुरु का स्पर्श है, ख़ास तौर पे मानस पटल पे जो प्रारूप गुरु का दोस्तों पढ़ना चाहिए, वो नहीं पढ़ पा रहा है। ऐसी स्थिति में स्थितियों का सम्यक आकलन करने के बाद उत्तर प्रदेश सरकार की ये पहल रंग लाएगी और कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी का जो अभियान चल रहा है और जो सफलता मिल रही है, उसकी दिशा में दोस्तों एक नई बात होगी। एक नई वैश्विक महामारी के कहर से सभी इस चंगुल से बाहर निकले हैं। एक नया जीवन दोस्तों हिलोरे ले रहा है, एक नई आशा, एक नया उमंग बच्चों में नए विद्यालय में जाने का, शिक्षकों के बीच में शिक्षण से अपने को लाभान्वित करने का ये सुअवसर है। तो शुभकामनाओं के साथ ये आशा करेंगे कि एक नया सवेरा आए जिसमें हमारे बच्चे विद्यालयों को जाएं, शिक्षक अपने पुनीत पेशे में ईमानदारी से उन्हें पढ़ाएं और एक नए भारत की तस्वीर दोस्तों सामने आए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ कि आशा की इस किरण के साथ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करें, चैनल पे कमेंट करें। लेकिन अगर आप डीसी ट्रेनिंग प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पे नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.